हेलो इन्वेस्टर्स, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को PFC यानी कि पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन और NHPC Ltd के साथ में कुछ ऐसी कंपनीज के शेयर्स के बारे में बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे स्टॉक बोनस, stock split और डिविडेंड अनाउंस कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है T G V S R A A C limited. ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे हमें 6% की तेजी दिखाता देखने को मिला, जो कि डेफिनेटली एक ही ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से एक काफ़ी बढ़िया मोमेंटम है। और कंपनी का जो शेयर है 97 रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो T G V S R A A C ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 1 रुपी का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे एक रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। डेफिनेटली डिविडेंड वैल्यू हमें अच्छा देखने को मिल जाता है और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटियथ ऑफ सितंबर यानी कि 20 सितंबर की रखी गई है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है अलाडा इंजीनियर्स लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे अपने 5% के लोअर सर्किट पे क्लोज हुआ और 100 रुपीस का जो है कंपनी के शेयर का क्लोजिंग प्राइस था। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो अलाडा इंजीनियर्स ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 1.60 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे एक रुपये साठ पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। डेफिनेटली ये डिविडेंड वैल्यू भी काफ़ी अच्छा है और इसको देने की भी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है सेम डे की रहने वाली है, यानी कि ट्वेंटियथ ऑफ सितंबर की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है बीके निर्यात लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे हमें 1% की तेजी दिखाता देखने को मिला और 49 रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो बीके निर्यात ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 0.20 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे 20 पैसे यानी कि 20 पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। ये डिविडेंड वैल्यू भी हमें ठीक ठाक देखने को मिल जाता है, ना ही ज़्यादा अच्छा है ना ही बेकार है, एक एवरेज एक फेयर डिविडेंड अनाउंस करा गया है। बट इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो अभी फिलहाल अपकमिंग में है। बाद में जैसी अनाउंसमेंट आएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है इंटीग्रेटेड इंडस्ट्रीज लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे 5% से ज़्यादा की तेज़ी दिखाता देखने को मिला और 401 रुपी के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो इंटीग्रेटेड इंडस्ट्रीज ने जो है यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में 10 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों, आपके सभी के सभी शेयर्स यहाँ पे 10 गुना हो जाएंगे।
और इस stock split को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो अभी फिलहाल अपकमिंग में है, बाद में जब भी अनाउंसमेंट आएगा डेफिनेटली आप लोग जानते हैं मैं आपको अपडेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है शिखर लीजिंग एंड ट्रेडिंग। ये कंपनी का ग्राफ और शेयर प्राइस अवेलेबल नहीं है। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो शिखर लीजिंग एंड ट्रेडिंग की तरफ से जस्ट अभी कुछ घंटों पहले स्टॉक बोनस अनाउंसमेंट आया है। कंपनी ने जो है यहाँ पे बोनस अनाउंस करा है थ्री इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको तीन शेयर्स का बोनस मिलेगा। आपका जो एक शेयर है वो चार शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों, आपको आपके हर एक शेयर पे तीन शेयर्स का बोनस दे दिया जाएगा। इस बोनस को देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है अभी फिलहाल अपकमिंग में है। आपको पता है आपको जस्ट चैनल को सब्सक्राइब करना है, बाद में जैसी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट आएगी मैं आपको इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है NHPC Ltd. NHPC का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे 0.4% के एक पॉजिटिव नोट के ऊपर में क्लोज हुआ था और 94 रुपीस का जो है कंपनी के शेयर का क्लोजिंग प्राइस था। अब एनएचपीसी की तरफ से काफ़ी बड़ी और एक पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज करके एक काफ़ी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है and I am pretty sure आप लोगों ने भी आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज का नाम डेफिनेटली सुना होगा। आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज ने जो है एनएचपीसी के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट प्राइस दिया गया है वन हंड्रेड एंड वन रुपीज़ का दिया है। लगभग 94 रुपीस से लेके 101 रुपीस तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज एक्सपेक्ट कर रहा है NHPC Ltd के शेयर के ऊपर में। अगर एनएचपीसी की पहले एज अ कंपनी हम बात करें, first of all fundamentally financially company काफ़ी स्ट्रांग है। दूसरी चीज़, एक P-, PSU unit होने की चलते गवर्नमेंट का जो सपोर्ट है और इन्वेस्टर्स का जो ट्रस्ट है वो कंपनी के ऊपर में भरपूर मौजूद है। इसके अलावा एनएचपीसी के ऑफिशियल मैनेजमेंट की तरफ से अनाउंसमेंट आया था कि आने वाले डेढ़ से दो सालों के अंदर में एनएचपीसी की जो भी एनर्जी कैपेसिटी है वो यहाँ पे ऑलमोस्ट हमें डबल होती देखने को मिल जाएगी। और क्योंकि एनएचपीसी एक, अ, एनर्जी कंपनी है या फिर आप कह सकते हैं एक, अ, पावर सेक्टर से जुड़ी कंपनी है, तो कहीं ना कहीं जैसे जैसे इनकी कैपेसिटी इंक्रीज होती रहेगी, इनकी डिस्ट्रीब्यूशन इंक्रीज होती रहेगी, रेवेन्यू और प्रॉफिट्स भी उसी हिसाब से इंक्रीज होंगे। तो एट the and कहीं ना कहीं शेयर प्राइस भी आपको डेढ़ से दो सालों के अंदर में मैसिव ग्रोथ यहाँ पे दिखाने वाला है। इस चीज़ का ज़रूर से ध्यान रखिएगा, because हम सभी को पता है लॉन्ग टर्म में पावर सेक्टर का जो पूरा का पूरा सेक्टर ही है वो कितनी तेज़ी से हमें बूम करता देखने को मिलेगा।
अभी फिलहाल ये जो एक सौ एक रुपये का टारगेट दिया गया है ये आपका शॉर्ट टर्म का टारगेट रहने वाला है। लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप NHPC के शेयर को होल्ड कर सकते हैं डेफिनेटली होल्ड करिए, काफ़ी मैसिव रिटर्न्स आपको मिले, इसकी काफ़ी हाई पोटेंशियल है। ज़रूर से NHPC के शेयर को अब आपकी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करिए और कंपनी के शेयर पे आपकी नज़र बना के रखिए। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है PFC यानी कि पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन। PFC का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे हमें चार परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला और फाइव हंड्रेड एंड थ्री रुपीज़ के ऊपर में क्लोज हुआ। अब PFC की तरफ से भी एक काफ़ी बड़ी और एक पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली CLSA करके एक काफ़ी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है और CLSA ने जो है पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट प्राइस यहाँ पे दिया गया है वो सिक्स हंड्रेड एंड टेन रुपीज़ का दिया है। लगभग पाँच सौ तीन रुपये से लेके छह सौ दस रुपये तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे CLSA expect करके चल रहा है पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन के शेयर के ऊपर में। देखिए एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, ये जो टारगेट है आपका शॉर्ट टर्म का टारगेट नहीं रहेगा। शॉर्ट टर्म में इसके अचीव होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा कम है और लॉन्ग टर्म तक वेट करना पड़े इतना भी बड़ा टारगेट है नहीं, तो मिड टर्म तक ये टारगेट आपको काफ़ी इजीली और काफ़ी स्मूथली अचीव होता देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा PFC की भी अगर एज अ कंपनी हम बात करें, first of all PSU unit है, अगेन गवर्नमेंट का सपोर्ट और इन्वेस्टर्स का ट्रस्ट कंपनी के ऊपर में भरपूर मौजूद है। इसके अलावा क्योंकि आप कह सकते हैं पावर सेक्टर से एक कंपनी जुड़ी है, बेसिकली कंपनी का काम क्या है, पावर सेक्टर में जितने भी प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, जितनी भी कंपनीज आ रही हैं, जो भी बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स कर रहे हैं, उसके लिए फाइनेंस की रिक्वायरमेंट होती है, लोन की रिक्वायरमेंट होती है, वो सब यहाँ पे पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन फुलफिल करता है। यानी कि पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन का जो मेन बिजनेस है वो पावर सेक्टर की कंपनीज को फाइनेंस प्रोवाइड करना है, यानी कि लोन प्रोवाइड करने का है। और जितना ज़्यादा लोन बुक इनक्री, इनकी इंक्रीज होती जाएगी उतना ज़्यादा ही बेनिफिट ये PFC को मिलेगा। साथ ही साथ में फंडामेंटली फाइनेंशियली तो कंपनी स्ट्रांग है ही है, और आने वाले टाइम में जैसे कि मैंने आपको बताया पावर सेक्टर जैसे जैसे इंक्रीज होता जाएगा और तो कहीं ना कहीं बाकी पावर सेक्टर की जो कंपनीज हैं वो भी बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स करेंगी और एक साथ में इतना कैपिटल कोई भी खुद से नहीं लगाता, कोई भी बड़ी कंपनी हो, आपको हमेशा देखने को मिलेगा डेट या फिर फाइनेंस लिया जाता है, वो यहाँ पे PFC प्रोवाइड करता है। तो कहीं ना कहीं कंपनी अच्छी है, सेक्टर अच्छा है, शेयर का वैल्यूएशन अच्छा है, कहीं भी कोई प्रॉब्लम हमें देखने को नहीं मिलती। PFC को तो डेफिनेटली आपको आपकी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लेना चाहिए और कंपनी के शेयर पे खास नज़र रखनी चाहिए। बाकी पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन हो गया, NHPC Ltd हो गया, इन दोनों कंपनीज के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। इस वीडियो के अंदर में इतना ही रखते हैं। यही कुछ कंपनीज के शेयर्स थे जिनकी तरफ से बड़ी अपडेट्स आ रही थी, जिन्होंने यहाँ पे Bonus, Split और डिविडेंड अनाउंस किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा, because ऐसे वीडियोस मैं आप लोगों के लिए डेली बेसिस पे लेकर के आता रहता हूँ। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.